सभी सनातन धर्म प्रेमी बंधुओं का एस्ट्रो पुष्पांजलि चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम पंचक की भ्रांति समाप्त करेंगे। कई लोगों को पंचकों से बहुत भय रहता है। हमारे पास कई लोगों के टेलीफोन आते हैं कि पंचकों में मोटरसाइकिल खरीदी थी, उससे कोई नुकसान तो नहीं होगा, या पंचकों को लेकर के जो जनता में भय रहता है उसका आज निराकरण करेंगे। इसके पहले यह बताते हैं पंचक क्या है। धनिष्ठा नक्षत्र का आधा भाग और उसके आगे शतभिषा, पूर्वभाद्रपद, उत्तरभाद्रपद और रेवती नक्षत्र, यानी ये चार नक्षत्र पूरे और धनिष्ठा का आधा भाग, ये पांचों मिलाकर के पंचक कहलाते हैं। उस समय चंद्रमा कुंभ राशि और मीन राशि में रहते हैं। अब पंचक का अर्थ क्या है? पंचक का अर्थ है पांच गुना, अर्थात जो कार्य इन नक्षत्रों में किया जाता है वह पांच गुना वृद्धि में प्राप्त होता है। तो ऐसे कार्य जो हम बिल्कुल नहीं चाहते कि वो पांच गुने हों, वो कार्य इन पंचकों में नहीं किए जाते हैं। उदाहरण के लिए हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि हमें मकान की छत पांच बार डालना पड़े, खटिया या पलंग हमें पांच बार जो है बुनना पड़े या पांच बार बनवाना पड़े। दाह संस्कार भी एक ऐसा संस्कार है जो कोई नहीं चाहता कि बार बार हो। इसके अलावा दक्षिण दिशा की यात्रा, इस प्रकार से जो कुछ कार्य ऐसे हैं जो हम बार बार नहीं चाहते हैं वो पंचकों में नहीं किए जाते हैं। लेकिन कुछ कार्य ऐसे हैं जो हम चाहते हैं कि बार बार हों, जैसे कि हमारे घर में मांगलिक कार्य बार बार हों। मांगलिक कार्यों में जैसे विवाह है, ये मांगलिक कार्य है। यहाँ पे ये अर्थ बिल्कुल न लें कि उसके पांच बार विवाह होंगे, अपितु विवाह को एक मांगलिक कार्य के रूप में लेवें तो रेवती नक्षत्र में विवाह होता है। इसके अलावा पंचकों में जो नक्षत्र हैं जैसे धनिष्ठा और शतभिषा, ये चल संज्ञक नक्षत्र हैं। इनमें चलित काम करना शुभ माना गया है, जैसे यात्रा करना, वाहन खरीदना, मशीनरी से संबंधित कार्य शुभ प्रारंभ करना, ये कार्य पंचकों में शुभ होते हैं। उत्तरभाद्रपद नक्षत्र स्थिर संज्ञक नक्षत्र है।
इसमें स्थिरता वाले काम जैसे बीज बोना, गृह प्रवेश, शांति पूजन और जमीन से जुड़े हुए स्थिर कार्य करने पर सफलता प्राप्त होती है। रेवती नक्षत्र मैत्री संज्ञक नक्षत्र होने से इस नक्षत्र में कपड़े, व्यापार से संबंधित सौदे करना, किसी विवाद का निपटारा करना, गहना या आभूषण खरीदना इत्यादि शुभ माने गए हैं। इस प्रकार से पंचकों में धनिष्ठा, शतभिषा, उत्तरभाद्रपद और रेवती नक्षत्रों में बहुत सारे कार्य शुभ होते हैं। इसलिए यहाँ पर इन शुभ कार्यों की सूची इसी वीडियो के साथ संलग्न की जा रही है। कृपया उनको देख लें और अपने मन में यह बिल्कुल भ्रम न रखें कि पंचकों में कार्य अशुभ होते हैं, बल्कि पंचकों में कार्य को लेकर के जो भ्रम है उसको बिल्कुल समाप्त कर लें और जो हमने प्रारंभ में कार्य बताए हैं केवल उन कार्यों का निषेध है। बहुत बहुत धन्यवाद।